Hello friends, welcome back to my YouTube channel Raftaar study. तो आज हम पढ़ेंगे difference between final goods and intermediate goods. हमने अपनी प्रीवियस वीडियो में डिस्कशन किया था कि जो टाइप्स ऑफ गुड्स होते हैं हमारे वो कौन-कौन से होते हैं, जिसमें हमने intermediate Goods और final Goods के बारे में बहुत अच्छे से हमने प्रीवियस वीडियो में डिस्कशन कर चुके हैं। तो आज हम इसमें डिफरेंस जानेंगे, क्योंकि हमने प्रीवियस वीडियो में मीनिंग समझा था, एक्चुअल मीनिंग क्या होता है final Goods का और intermediate Goods का। तो इस वीडियो में हम डिस्कशन करेंगे डिफरेंस के बारे में। तो आइए समझते हैं हम इन दोनों में डिफरेंस क्या है, final Goods क्या है और intermediate Goods क्या है। तो देखिए, intermediate Goods और final Goods. Intermediate Goods को हिंदी में बोला जाता है मध्यवर्ती वस्तुएं और final Goods को बोला जाता है अंतिम वस्तुएं। तो intermediate Goods और final Goods, जैसे कि हमने प्रीवियस वीडियोस में डिस्कशन किया था डेफिनेशंस में कि जो intermediate Goods होता है वो कच्चा पदार्थ होता है, मीन्स रॉ मटेरियल को ही हम intermediate Goods बोलते हैं, जिनमें आगे प्रोसेस होना बाकी है, इनमें कुछ प्रक्रिया होनी अभी बाकी है, उसको क्या बोला जाता है, intermediate Goods. और final Goods क्या होते हैं? final Goods ऐसे गुड्स होते हैं जो बन करके ऑलरेडी तैयार हो जाते हैं, जिनको फाइनल सीधे क्या किया जाता है, कंजप्शन किया जाता है। Then यदि हम डिफरेंस में पहला समझते हैं तो देखिए, these goods remain within the boundary line of production and are not ready for use their final users. बताया गया है कि ये ऐसे गुड्स होते हैं जो अपनी बाउंड्री लाइन होती है, इनकी प्रोडक्शन की बाउंड्री लाइन होती है, उसको क्रॉस नहीं किया होते हैं। जैसे मैं बताता हूँ कैसे, जैसे मान लेते हैं ये एक बाउंड्री है, ये फैक्ट्री है, यहाँ पे प्रोडक्शन होता है, तो अभी प्रोडक्शन होना भी बाकी है। ये बाउंड्री लाइन, ये जो बाउंड्री लाइन है हमारी बाहर की सरकमफेरेंस, इससे बाहर नहीं गई है अभी, क्योंकि बाहर जाना है मतलब कि जो बन करके रेडी हो चुका है, तो ये इसके साथ ऐसा नहीं है, ठीक है। ये बाउंड्री लाइन को क्रॉस नहीं किया है अभी और are not ready for final users, जो उसके फाइनल यूजर्स हैं उसके लिए ये अभी रेडी नहीं है। वहीं सामने वाले की डेफिनेशन पढ़ें final Goods की, तो these goods are outside the boundary line of production, ये ऐसे गुड्स हैं जो आउटसाइड होते हैं, बाउंड्री लाइन के प्रोडक्शन के बाहर होते हैं, and are ready for use their final users, और ये फाइनल यूजर्स के लिए क्या होते हैं, रेडी होते हैं, इनको फाइनली कंजप्शन कर लिया जाता है, इनको बोला जाता है final Goods. आगे यदि हम डिफरेंस की बात करें तो सेकंड है, these goods may be use as a raw material for the production of other goods during the accounting year. ये ऐसे गुड्स होते हैं जिनको कच्चे मट-, कच्चे पदार्थ के रूप में उपयोग किया जा सकता है, ठीक है ना, बोल रखा है रॉ मटेरियल्स के तरीके से यूज किया जा सकता है एक साल के दौरान, ड्यूरिंग द अकाउंटिंग ईयर दे रखा है, ठीक है। सेम एज बात करें तो these goods are not use as a raw material, इनको रॉ मटेरियल के तरीके से यूज नहीं किया जा सकता, ठीक है, क्योंकि ये अब ये फाइनल बन, बन के तैयार हो चुके हैं, अब इनका कोई भी इनमें फर्दर प्रोसेस होना बाकी नहीं होता है, तो ये फाइनली रेडी होते हैं, ठीक है, इनका सीधे कंजप्शन किया जाता है। आगे चले These goods may be resold by the firm for profit during the accounting year. देखिए intermediate Goods ऐसे गुड्स होते हैं जिनको रीसोल्ड किया जा सकता है, दोबारा बेचा जा सकता है प्रॉफिट अर्न करने के लिए। इसका मैं एक एग्जांपल बताता हूँ आपको अच्छे से। जैसे मान लेते हैं वीट है, गेहूँ है, वो मान लेते हैं फाइव हंड्रेड रुपीज़ का था, ठीक है। अब गेहूँ को ये मिलर को बेच देगा, ये मिलर को बेच देगा कुछ एडिशनल प्रॉफिट मिला करके मान लेते हैं सिक्स हंड्रेड रुपीज़ में, ठीक है। देन क्योंकि देखिए वीट को फार्मर बेच देगा मिलर को, वो आटा बना करके, ठीक है, क्या करेगा आगे किसी और फर्म को बेच देगा, वो बेच देगा मान लेते हैं सेवन हंड्रेड रुपीज़ में, ठीक है। ये इससे कोई भी प्रोडक्ट बनाएंगे, ठीक है, प्रोडक्ट बना करके फाइनल कंज्यूमर तक पहुंचाएंगे, कंज्यूमर को मान लेते हैं एट हंड्रेड रुपीज़ में बेचेंगे। तो देखिए ओवरऑल एड वैल्यू भी ऐड होती चल रही है। तो ये क्या है हमारा, ये एक तरीके से प्रॉफिट अर्न किया जा रहा है। तो देखिए पहले ये यूज़र था, फिर ये यूज़र था, तो इस प्रकार से यूज़र्स इसके चलते आ रहे हैं। तो इस प्रकार से इसीलिए बोला गया है कि इसको रीसोल्ड किया जा सकता है, मीन्स दोबारा बेचा जा सकता है। These goods are not resold by the firms for profit during the accounting year. ये ऐसे गुड्स होते हैं जिनका रीसोल्ड नहीं किया जा सकता है, इनको डायरेक्ट कंज्यूमर को ही बेचा जाता है। मैंने बताया था ना, जैसे बिस्किट है बन करके रेडी हो गया, अब उसको दोबारा थोड़ी बेचा जाएगा, एक बार किसको बेचा जाएगा, सीधे कस्टमर को बेचा जाएगा। होप सो आपको ये वेरी क्लियर होगा आपको ये थर्ड पॉइंट। आगे चलें, value is yet to added to this goods. देखिए इसमें वैल्यू ऐड किया जाता है, मैंने अभी जस्ट एग्जांपल दिया है आपको कि जो गेहूं था वो पहले पाँच सौ का था, फिर छः सौ हुआ, फिर सात सौ हुआ, फिर आठ सौ हुआ, इसमें वैल्यू ऐड किया जा रहा है। तो इसमें वैल्यू एडेड की इसमें प्रोसेस होती है, बट final Goods में नहीं होती है, क्योंकि final Goods में देखिए final goods value not added, क्योंकि इसमें ऑलरेडी इंक्लूड होता है सब। देखिए मैंने आपको डायरेक्ट वैल्यू बताऊंगा, जैसे कोई प्रोडक्ट है कहूँगा आठ सौ रुपये का है, तो आप तो ये नहीं कहोगे ना कि इसमें वैल्यू ऐड करने की ज़रूरत है अभी, क्योंकि वो फाइनली इसके जो, जो, जो भी कॉस्ट उसमें लगे हैं वो इंक्लूड होकर के ही आया है, इसलिए इसमें वैल्यू ऐड नहीं होता है। आगे expenditure on these goods called intermediate consumption और इंटरमीडिएट कॉस्ट। जो एक्सपेंडिचर किया जाता है, जो व्यय किया जाता है, खर्चे किए जाते हैं मध्यवर्ती वस्तुएं पर, उन्हें उपभोक्ता मध्यवर्ती वस्तु एक मतलब कंजप्शन एक्सपेंडिचर कहा जाता है, ठीक है ना, क्योंकि जिस पे खर्चा किया जाएगा उसको उसी का नाम दिया जाएगा, ठीक है। Expenditure on these goods called final expenditure, सीधी बात है, एक्सपेंडिचर जो final Goods पर किया जाएगा वो फाइनली एक्सपेंडिचर कहलाएगा हमारा, ठीक है। आगे यदि हम बात करें लास्ट पॉइंट हमारा, तो वो है these goods are not included in estimation of national product और नेशनल इनकम। इन्हें राष्ट्रीय आय, ये पॉइंट है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप याद रखना। ये ऐसे गुड्स होते हैं जो नेशनल इनकम में इंक्लूड नहीं होते हैं। क्यों नहीं होते हैं? क्योंकि इनमें अभी प्रोसेस होना बाकी है, ठीक है। और वैसे भी नेशनल इनकम में जो इंक्लूड किया जाता है वो final Goods किए जाते हैं। एक बार समझते हैं, these goods are included in the estimation of national product और नेशनल इनकम। इनको नेशनल इनकम में इंक्लूड किया जाता है क्योंकि ये फाइनली बन करके रेडी होते हैं, इनका फाइनल प्राइस हमको पता होता है, एग्जैक्ट पता होता है हमको। जैसे बीस का कोई बीस रुपये का सामान है तो बीस रुपये हमको पता है, बट इसमें नहीं पता होता है क्योंकि अभी फर्दर प्रोसेस में कितने रुपए और लगेंगे इसका हम एस्टिमेशन नहीं लगा सकते। तो that is why intermediate goods are not included in the national income, whereas the final goods are included in the national income. Hope so आपको ये बहुत अच्छे से क्लियर होगा। पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना। Thank you.